अस्सलाम वालेकुम guys, this is Tahir from Tahir Mobiles PK और Infinix Zero 40 का मेरा क्लियर रिव्यू मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सत्तर हज़ार रुपये में ये वाला Infinix Zero 40 आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कैमरा से पिक्चर्स, वीडियोस सब कुछ मैंने टेस्ट कर लिया हुआ है। फोन की परफॉर्मेंस क्या है वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम डब्बे के अंदर चेक कर लेते हैं क्योंकि डब्बा अभी तक मैंने खुद नहीं चेक किया। यहाँ पे डब्बे के अंदर जनाब जी सबसे पहले तो मुझे लगता है कि एक ग्लास होगा, तो ये ग्लास है यहाँ पे और ये कर्व्ड ग्लास है जो इसके डिस्प्ले के ऊपर आप लगा सकते हैं। एंड यहाँ पे जो कवर है, ओ कमाल, ये लेदर कवर है, आप इसकी बैक पे लगाएंगे तो फ़ोन की लुक को और चार चांद लग जाएंगे। वैसे ये लड़कियों वाला कलर है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। तो चार्जर जो है यहाँ पे 45 वाट का एक फास्ट चार्जर आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद फाइनली अब फ़ोन का जो है वो हम रिव्यू करते हैं। तो फाइनली आते हैं फ़ोन की तरफ और इस टाइम जो ये कलर मेरे पास है ये ब्लॉसम ग्लो है, जिसे हम सिंपली पिंक कलर भी कह सकते हैं। बैक कैमरा डिज़ाइन मुझे बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगा। अब इसका रिजल्ट कैसा है ये तो हम आगे चल के चेक करेंगे। बैक पे एक बड़ी फ्लैश लाइट लगाई गई है, एक सौ आठ मेगापिक्सल कैमरा सेटअप भी है, मैट फिनिश के अंदर ये आ रहा है और ऊपर वाली साइड पे आपको यहाँ पे साउंड बाय जे बी एल का डबल स्पीकर देखने को मिलेगा। कनेक्टिविटी सिर्फ जो है टाइप सी की है, हैंड फ्री और चार्जिंग जो है वो आप टाइप सी की ही लगा सकेंगे। इसके बाद फ्रंट के फ़ोन के फ्रंट डिस्प्ले पे आते हैं तो यहाँ पे 120 हर्ट्ज़ का स्मूथ एमोलेड पैनल आपको मिल जाता है और ब्राइटनेस की अगर मैं बात करूँ तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और डे नाइट के अंदर भी ये ब्राइटनेस आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड कर देगी। अगर मैं इसके यू आई की बात करूँ सॉफ्टवेयर की, तो ये पहले फ़ोन से कुछ चेंज है, एंड्रॉयड 14 है, लेकिन एंड्रॉयड 14 में भी ये काफ़ी ज़्यादा चेंज जो है वो 14.5 है। ये एक्स ओ एस का जो वर्जन है इस फ़ोन का 14.5 है। यहाँ पे एट जी बी रैम के साथ आपको वर्चुअली एट जी बी रैम भी मिल जाती है, आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। इसका तो आपको पता ही कि ये भाई क्या चीज़ है। यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताता चलूँ कि प्रोसेसर इस फ़ोन के अंदर जस्ट एक पॉइंट के इजाफे के साथ, जो कि ज़ीरो थर्टी में हीलियो जी नाइन्टी नाइन था, इसके अंदर जी हंड्रेड है, तो परफॉर्मेंस में कुछ इतना ख़ास डिफरेंस तो खैर नहीं आने वाला। एंड एंड्रॉयड चौदह की अपडेट के बाद भी यहाँ पे आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी मिल जाती है। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है इस फ़ोन के अंदर। अब आते हैं मेन इसके कैमरा के ऊपर, भाई इसका कैमरा कैसा है। तो यहाँ पे Infinix Zero 40 की ब्रांडिंग के साथ जनाब इसका 108 मेगापिक्सल का बैक कैमरा जो है, इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा कमाल है और इतनी ज़्यादा डिटेल्ड पिक्चर्स आपके सामने हैं, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, स्क्रीन पे आ रही होंगी। बहुत ही ज़्यादा कमाल है। ये इसका वन एक्स पे पिक्चर क्लिक की गई है और ये इसके टू एक्स पे पिक्चर क्लिक की गई है without using any beauty filter. आपको पता मैं वीडियो में ब्यूटी फिल्टर यूज़ नहीं करता। अब फ्रंट कैमरा की बात करूं तो फ्रंट कैमरा में भी मैंने बगैर ब्यूटी फिल्टर के ये पिक्चर बनाई है और यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ कि कितनी ज़्यादा क्लियर इमेज है इसकी।
ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं फ़ोन के अंदर। अगर आपको पचास साठ सत्तर हज़ार रुपये में अगर अच्छा कैमरा ही नहीं ना मिलता तो फिर फ़ोन फारिग हो जाता है, ठीक है। बाकी अगर मैं इसकी गेमिंग की बात करूँ तो भाई गेमिंग भी वही है जो आपको Infinix Zero 30 के अंदर मिलती है। तो मेरा एक कोशिश होती है कि मैं कम से कम टाइम के अंदर आपको सारा जो है इसका रिव्यू फ़ोन का दिया करूँ, ठीक है। मेन चीज़ हो गई कैमरा, वो अब मैं आपको बता दिया है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्मूथ रिफ्रेश रेटिंग डिस्प्ले है, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी भी आपको मिल जाती है इस फ़ोन के अंदर। आप बात करते हैं इसके प्राइस टैग के ऊपर ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। फ़ोन है सत्तर हज़ार रुपये का, पैंसठ छियासठ हज़ार रुपये का आपको मिल जाएगा। वही प्राइस है जो कि ज़ीरो थर्टी के लॉन्चिंग के टाइम थी, साठ हज़ार प्राइस थी, लेकिन आपको sixty seven to sixty eight thousand आपको मार्केट से मिल रहा था। लेकिन अभी इसका रेट जो है वो उस तरह से गंदा नहीं हुआ, मतलब सत्तर हज़ार वाला फ़ोन आपको अस्सी हज़ार रुपये में नहीं मिल रहा। तो इस हिसाब से देखें तो प्राइस एक स्टेबल प्राइस है। और अगर दूसरी साइड पे देखें, ओप्पो के फ़ोन्स देख लें, वीवो के फ़ोन्स देख लें, तो उनकी निस्बत भी ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स लेकर आता है। इसके बाद इस फ़ोन को Vlogging Phone इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके फ्रंट बैक दोनों कैमरा से आप ten eighty P sixty F P S की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, नाइट टाइम व्लॉगिंग कर सकते हैं क्योंकि इसके कैमरा में आपको फ्रंट और बैक दोनों साइड पे बड़े बड़ी फ्लैश लाइट्स मिल जाती हैं, फ्लैश लाइट्स मिल जाती हैं सॉरी। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, यूआई डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप इस प्राइस टैग के अंदर फ़ोन लेना चाहते हैं तो ये रिकमेंडेड फ़ोन है। एंड रिमेंबर, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है मेरा। जो फ़ोन को देख के पता चल जाता है कि भाई फ़ोन कितने के पानी में है। अगर इसकी प्राइस और भी ज़्यादा कम हो जाती है, आप लोग भी कमेंट्स कीजिएगा तो इस ये बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी। अब नेक्स्ट वीडियो जो है वो आपको ज़ीरो थर्टी और ज़ीरो फोर्टी के कंपैरिजन पर मिलेगी। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं तो कमेंट्स में zero thirty versus zero forty लिख दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों का पैसा ज़ाया ना हो। जब भी आप फ़ोन लें तो रिव्यू ज़रूर चेक कर लिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।